नमस्का फ्रेंड्स में नाम पब्लु और माइप पेपर हैकर में आपका स्वाग करते हैं तो फ्रेंट्स आजम देखने वाले हैं बी ये पार्ट थर्ड का हिस्ट्री का थर्ड फेपर के एम सीक्यू क्योशन के लिए पार्ट फस्ट हमारा ये रहने वाला है जिसमें आपको क्या गळेखने को मिलेगा यूनिट फस्ट और अटीज की मिलेगा टीन। एमसे की question बहुत important आपका ये notes हो जाता है एक notes आपको दिया जा रहा है टेलिग्राम पर उसको link आपको देखने को मिलेगा बी ये पार्ट थर्ड के history के first, second, third, तीनों के MC की question देखने को मिलेंगे तीन से चार बुकों में और कुछ notes हमारे द्वारा कुछ MSN question बाया है वह बहुत important question उसमें देखने के लिए एक भी question महां से बाहर आपके exam में नहीं जाने वाला है तो भाई आपको वह पेडिया टेलिग्राम से download कर ही लेना है ठीक है तो बढ़ते हैं आगे की ओर क्यूशन हो जाता है हमारा first question को देखना है first question कहां से हमारा क्या रहने वाला है क्योशन कह रहा है यहां पर सिंदू घाटी सब्विता की खोज किस बर्स की गई थी यह आपको बताना है ठीक है तो राइट आंसर क्या रहने वाला है बताईगा 1902, 1921, 1922, 1925 तो राइट आंसर क्या रहने वाला है सिंदू घाटी सब्विता की जो खोज की गई थी वो किस ब बहुत ही important question, आगे बढ़ते हैं, मोहन जोदलो का उत्खनन किस बर से प्रारंब हुआ था, ये आपको बता रहा है, मोहन जोदलो का उत्खनन किस बर से प्रारंब हुआ था, 1856 में, 1902 में, 1912 में, 1922 में, कौन सा बिल्कुल right answer रहने वाला है, मोहन जोदलो का उत्खनन किया गया था, 1922 में किया गया था, right answer option number B यहाँ पर हो जाएगा, मोहन जोदलो का अर्थि क्या होता है, ये आपको बताना है, मिर्तको का टीला, देवो का टीला, मानवो का टीला, या फिर देवियों का टीला, मोहन जोदलो का अर्थि क्या होता है, पित्रस्तात्मक तथा मात्रस्तात्मक देवस्तात्मक या कोई नहीं तो राइट आंसर क्या रहने वाला है सिंदु घाटी सब्विता के परिबार कैसे थे तो वो हो जाते हैं मात्रस्तात्मक ठीक है राइट आंसर ओप्शन नमबर बा आगे करें सिंदू सब्विता में मानने किस देवता को आरे लोगों ने अपनाया तो आरे लोगों ने सिंदू सब्विता में किस देवता को पनाया था याक को बताना है पसुपती हनुमान गडेश या फिर लिंक पुया कौन सा बिलकुल राइट आंसर रहने वाला है सिंदु घाटी सबभिता के समय देबचा कौन किसे माना जाता था पासुपती के लिए माना जाता था राइट आंसर ऑप्शन नम्बर A आगे वरते सिंदु घाटी को लोग नहीं जानते थे किस नाम से नहीं जाने हैं सिंदु घाटी के लोग नहीं जानते थे किये होना चाहिए यहां पर नहीं किये के लोग नहीं जानते थे क्या नहीं जानते थे जो कपास तंबाकू या फिर राई किसको नहीं जानते थे यह आपको बतान कर्मार कारण के इसके प्रमार कहां मिले ठाइए भाख आको बताना है असाल में या फिर चनहु दड़ों में तो राइट आंसर मारा क्या रहने वाला है सिंदू सब्विता के बिनास के उसाची मिलेते वो कहां मिलेते चनहु दड़ों में मिलेते राइट आंसर उदैगा ऑक्षिन नमबर दा ठीक है आगे बढ़ते हैं नेक्स कुशन की और कहार है यहाँ पर सिंदू सब्विता का बिसाल इस्नानागार कहां पराप्द हुआ糖रों में राइट आंसर उप्षिन नमबर सा आगे बढ़ते हैं यहाँ कहार है सिंदू सब्विता से संबंधित सिंदू सब्विता से संबंधित नत्य करती हुई इस्त्री की मूर्ती बनी है इसकी बनी है चांदी की स्वड की पासाड की या फिर कांस की सिंदू सब्विता से संबंधित नत्य करती हुई इस्त्री की मूर्ती है वो कैस की बनी हुई है यह आपको बताना है चांदी स्वड कपाव कांस या फिर पासाड तो राइट आंसर मारा क्या रहने बाला है यह आपको बताना है ठीक है तो किसकी बनी है वई कांसर की बनी हुई है राइट आंसर आप्शन नंबर दा आगे बढ़ते हैं यहाँ पर कह रहा है लिंग्द पूजा का आरंब कब से हुआ था यह हडपा काल से वई थी किस से वी थी हडपा काल से वी थी आगे बढ़ते हैं यहां पर मिस्र में पाई जाने बाली ममी का प्रति रूप सिंदू घाटी संब्विता के किस इस्थल पर पाया गया है यह आपको बता रहा है ये आप लो थल काली बंगा या फिर सुर्क उट्टा या फिर हो जाता है चन्हों दड़ो कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है तो मम्मी के साथ मेले हुए है इस थल पर पाए जाते हैं वो अपना कौन सा है फटावड इसका आंसर दीजिएगा बिल्कुल राइट आंसर लो थल हो जाएगा क्या हो जाएगा लो थल हो जाएगा आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आरे सब्द का सावदिक अर्थ है आरे सब्द का सावद कर्थ क्या है यह आपको बताना है स्रेष्ट या कुलीन, विद्वान, भी और योद्धा यग करने वाला कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है तो आरे सब्द का सावद कर्थ होता है स्रेष्ट और कुलीन होता है क्या होता है स्रेश्ट और कुलीन होता है आगे बरते हैं आरे की मुख्य देन क्या है आरे की मुख्य देन क्या है दर्सन साहित कला या फिर जाती प्रथा यहाँ पर कौन सा विलकूर राइट रहने वाला है जो आरे की मुख्य देन है वो अपना क्या हो जाता है, बेह हो जाता है, साहित, right answer option number 2 आगे बरते हैं यहाँ पर स्रगवेद में सबसे प्रतापी देवता कहा जाता है सबसे प्रतापी देवता किसे कहते हैं, यह आपको बताना है बिश्नु, बरुड, इंद्र या फिर मातरत, मारुत कौन सा यहाँ पर right होगा स्रगवेद में सबसे प्रतापी देवता कहा जाता है, तो बेह अपने कौन हो जाते हैं, इंद्र हो जाते हैं, right answer option number 6 हो जाएगा आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर स्रगवेदिक काल में सामाजिक संगठन का आधार था स्रगवेदिक काल में सामाजिक संगठन का आधार क्या था, यह आपको बताना है, परिबार, गोत्र, जन या फिर ग्राम यहाँ पर कौन सा विलकुर right answer रहने वाला है सामाजिक संगठन क्या था बह हो जाता है गौत राइट आंसर अप्शन नमबर 2 आगे बढ़ते हैं आरे की सबसे पिर्मुक नदी थी जो आरे थे उनकी सबसे पिर्मुक नदी कौन सी थी यह आको पताना है गंगा योमना सिंदू सरस्वती सबी को पता है कौन सीती सरस्वती थी आगे बढ़ते हैं यहाँ पर कायरा भारती आर्यो का सबसे प्राचीन ग्रंत है या रहती को देखीगा नेक्स्ट एकोशन कांसर महारा क्या रेने वाला है यहाँ पर कह रहा रहा है रिग वैद काल में राजा का पद था रिगवेद काल में राजा का जो पद था वो कैसा था बंसानुगत था निरंकुस था गरतंतात्मक था या निरंकुस रासतंत्रात्मक था कौन सा यहाँ पर बिल्कुर राइट रहने वाला है तो जो रिगवेद था उस समय कैसा था बंसानुगत था राजा का पद आगे बढसे ही यहाँ और को बताना है घोड़ा हाती गाए या फिर बैल और यहाँ पर राय्ट रहने वाला है आपको पता है रिगिबेड में सबसे ज़्यादा जो चर्चित प्रसूल था वो कौन था गाय था आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आरे साहित की बहां साथी आरे साहित की बहां साथी कैसी थी पाली, दिरबिड, प्रकर्तिक या फिर संस्किर्ट तो आरे की हो जाती है प्रकर्तिक और जैन की हो जाती है पाली और जैन की हो जाती है प्रकर्तिक ठीक है तो राइट आंसर कौन से जाएगा ऑप्शन नमबर आ हो जाएगा यहाँ पर बिलकुल राइट आरे साहित की बहां साथी भी शौरी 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 यहां पर आर साहितblehा है औंडा यहां पर रहा नहीं होगा आगे बढ़ते हैं यहां पर नेक्स्ट एकुशन की और, बहाँ पर बहुत जैन की बात हो रहे हैं, यहाँ पर आरे में संस्क्रित हो जाएंगे, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, ब्रहा बेद किसे कहा जाता है, यह आपको बताना है, रिग बेद, अर्थ बेद, यदर बेद, साम बेद, ब्रहा बेद किसे कहते हैं, जो ब्रहा बेद है, उसे अर्थ बेद को ब्रहा बेद कहा जाता है, ठीक है, ब्रहा बेद किसे कहते हैं, अर्थ बेद को ब्रहा बेद कहा जाता है, आगे बढ़ते हैं, मैं कभी हूँ, मेरा पिता बेद है, और मेरी मा अनाज पीशने बाली है, र रिगिवेद में नबे मंडल में किसका कथन है यह आपको बताना है रिसी अस्री अत्री का रिसी अंगिरस्टिका रिसी बिश्वामित्र का रिसी बरिष्टिका बसिष्टिका यहाँ पर राइट आंसर बताना है कौन सा बिल्कुर राइट होगा तो रिसी अंगिरस का यह हो जाता है किसका रिसी अंगिरस का हो जाता है मैं कभी हूँ मेरा पिता बैद है और मेरी मा अनाज पीसने बाली है यह रिगवेद में नवे मंडल में यह किसका कथन है रिसी अंगिरिस का कथन हो जाता है आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एकोशन की और कहरा है यहाँ पर गायत्री मंत्र का सरपरतम उल्ले किस ग्रंथ में किया गया है रिगवेद में, आरके में, महाभारत में या पर कठोप निशद में कौन सा यहाँ पर राइट होगा जो गायत्री मंत्र हो जाता है उसका किस में किया गया है रिगवेद में किया गया है आगे बढ़ते हैं पूरु बैदिक कालीन आरियों का मुखे बेवेसाय था पूर बैदिक कालीन आरियों का मुखे बविसाय क्या था? खेती, पसू पालन, शिकार या फिर मचली पालना पूर बैदिक कालीन आरियों का क्या था? इनका तो क्या था? भी पसू पालनी होगा है ना? आँ बिलकुल पसू पालन ही था right answer option number 2 आगे बढ़ते हैं यहापर बैदिक कालीन देविताओं की संख्या थी बैदिक कालीन जो देविता थे उनकी संख्या कितनी थी? very important question 13, 23, 33 या फिर 33 तो बैदिक कालीन जो देविता थे उनकी संख्या कितनी थी? 33 ती, right answer option number 7 आगे बढ़ते हैं महाजन सब्द का उल्ले किस ग्रंत में हुआ है? जो महाजन सब्द है उसका उल्ले किस ग्रंत में हुआ है? यह आपको बताना है गौपत बिरहाण यहापर हो जाएगा तुमारा सत्पत बिरहाण, एत्रिय बिरहाण, यहापर कौस्तिकी बिरहाण यहाँ पर right answer कौन सा रहने वाला है तो महाजन सब्द का उल्ले किस गंत में है सत्पत ब्रहाण में हो जाएगा right answer option number 2 हो जाता है बिल्कुल right आगे बढ़ते हैं बैदिक काल में कानून की उत्पत्ती का श्रिय था बैदिक काल में कानून की उत्पत्ती का जो इस्तोत था आपको बताना है कौन सा था समराट, जन्ता, धर्म या फिर पिकर्ती यहाँ पर कौन सा विल्कुल right answer अपना रहने वाला है तो बैदिक काल में कानून की पिकर्ती का जो इस्तोत था वो का था धर्म था right answer हो जाएगा option number 3 आगे बढ़ता है next to कौन सा यग, राजा के राजविसेख से संब्दित था कौन सा यग जो है वो राजा के राजविसेख जो होता था उसे संब्दित था राजविसेख या फिर बाज Mentor या फिर हो जाता है अग्निश्टोम यग कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है तो जाएगा राजशुवयग कौन सा राजशुवयग यहां पर राइट आंस हो जाएगा option number 2 आगे देखते हैं यहां दरेखा है कि उशनमर 29 करा उत्तर बैदिक काल में गरतंत्र को कहा जाता था उत्तर बैदिक काल में गर आगे बढ़ते हैं पाड़नी का संबंद किस से था ब्याकर से अर्थसास्ते ध्रमसास्ते समासास्ते पाड़नी का संबंद किस से था तो बैह हो जाता है किसे ब्याकर से राइट आंसर आप्शन नमबर हो जाएगा अपना ठीक है पाड़नी का संबंद किस से था ब्याकर से कौन सा माना जाता है भर्म jan अर्त यह कां कि यह कहा जाता है मोच को जिस ब्यक्ती को मोच diff प्रात्त हो गया बई हो जादा है आपर किस संस्कृत किस संस्कृत साहित की रचना को आधी काब कहा गया है किस संस्कृत साहित की रचना को आधी काब कहा गया है महाबारत रामायड या पर रितु संहार या पर मेगदूत यहाँ पर कौन सा राइट हो जाएगा आधी काब किसे कहा गया है यह आपको यहाँ पर बताना है तो आधी काब किसे कहा गया है रामायड को आधी काब कहा गया है ठीक है आगे बढ़ते हैं यहां पर किस गिरंत को पंचम बेद कहा जाता है किस गिरंत को पंचम बेद कहा जाता है ब्रहासूत्र रामायड महा भारत उत्तर राम चरित कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट होगा किस गरंत को पंचम बेद कहा जाता है ये आपको बताना है पंचम बेद यहाँ पर है आदी काब किसे कहते हैं रामायड को मगर पंचम बेद किसे कहते हैं महा भारत को कहते हैं राइट आंसर अप्शन नमबर सा हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं यहाँ पर कह रहा है आदी कभी किसे कहा जाता है उलसी दास, बालमिकी, कलहड या फिर चंद बरदाई को आदी कभी किसे कहते हैं यह आपको बताना है आदी कभी कहते हैं किसे बालमिकी को राइट आंसर आप्शन नमबर 2 आगे बढ़ते हैं यहाँ पर 35 महाभारत का युद्ध किस इस्थान पर हुआ था पानीपत, तराइन, इंद्रप्रस्त या फिर कुरू छेत्र तो महाभारत का युद्ध कहा हुआ था कुरू छेत्र में हुआ था राइट आंसर, आउक्शन, नमबर दा आगे बढ़ते हैं next question के और next question यहाँ पर कहा रहा है चमूपती नामक अधिकारी संबंदित था चमूपती नामक अधिकारी जो था वो किसे संबंदित था राजस्व से, किर्सी से, सेना से या फिर न्याई से चमूपती जो था वो किसे संबंदित था सेना से समंद्धा राइट आंसर हो जाएगा ऑक्शन नंबर सा आगे देखते हैं महा भारत का मौलिक नाम था महा भारत है उसका मौलिक नाम क्या था यह आपको बताना है ब्रहध कथा, कथा सरित सागर जै सहिता या फिर राज तरंग्डी महा भारत का मौलिक नाम क्या था ये आपको बताना है तो महा भारत का जो मौलिक नाम हो जाता है वो हो जाता है जै सहिता कौन जै सहिता बहुत ही इंपोर्टेंट हो जाता है आगे बढ़ते हैं पर आरियों की दच्छिडी बिजय का सरप्रतम उल्ले किस ग्रंत में मिलता है आरियों की जो दच्छिडी में बिजय किया था उसका उल्ले सरप्रतम किस ग्रंत में मिलता है यह आपको बताना है रामायड में भगवद गीता में महाबारत में या फिर छान्दोग के उपनिसद में कौन सा यहाँ पर बिल्कुर राइट रहने वाला है आरियों के दच्छड बिजय का स्रे मिलता है किस में रामायड में राइट आंसर हो जाएका ऑप्शन नमबर आठी के आरियों के दच्छड बिजय का सरपतम उलेख किस गरंट में मिलता है रामायड में हमें देखने को मिलता है आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एकोशन को देखेगा नेक्स्ट एकोशन का अंसर क्या होगा करा यूनानी राजपूत के रूप में मैंगिस्थनी चंद्रगुप्त मौर के दर्बार में कब पहुँचा ये आपको बताना है कौन सा बिलकुल राइट आंसर रहने वाला है तो ये कप पहुचाता भाई 302 में पहुचाता मैंगिस्थनी चंद्रगुप्त मौर के दर्बार में आगे बढ़ते हैं इंडिका किसका गरंत है इंडिका जो है वो किसका गरंत है ये आपको बताना है ये किसका हो जाएगा भाई पुलू टार्क का एरियन का मैंगिस्थनीच का या फिर इस्ट्रोबो का तो ये हो जाएगा मैंगिस्थनीच का राइट आंसर ऑप्शे नमबर सा आगे देखने हैं सन 629 भारत आने वाला फिर सिद्चीनी यातरी था फिर सिद्चीनी यातरी कौन था ये आपको बताना है सुमासिंग, पहान, हैंसोंग या फिर इतिसिंग कौन सा राइट होगा तो कौन रता है हैंसोंग आता है और किसके सासनकाल में आया था हर्स बर्दन के सासनकाल में आया था आगे बढ़ते हैं यहाँ पर दो रखा है C.U. की है यात्रा बेट आत्म कत्था जीवनी या पिर इतिहासी ग्रन्त तो C.U. की क्या है एक यात्रा ब्रत है क्या है यात्रा बेट है राइट अप्सा अप्शन नमबर आ हो जाएगा आगे बढ़ते हैं तहकीक एह हिंद का लेखक कौन है यह आपको बताना है अलम सूदी यह दिरिक्षा है तुमारा अतल वरी अलवरूनी अलविरादूरी कौन सा यहां पर बिलकुर राइट आंसर रहने बाला है तहकीक एह हिंद के लेखक कौन है बहे हो जाते हैं अल वरुनी राइट आंसर उप्शन नमबर सा हो जाएगा आगे देखते हैं नेक्स्ट एकोशन कहरा है बर्स 399 में चंद्रगुप्त दुतिये के दर्बार में आने बाला चीनी यात्री कौन था ये आपको बताना है बर्स 399 इस भी में पर आप्शन नमबर सा यहां पर रहने बाला है आगे बढ़ते हैं नेक्स्टक हुशन को देखीगा निम्कित में से कलहड ने किसकी रचना की थी? जो कलहड थे उन्होंने किसकी रचना की थी आपको बताना है लीला बती, कादंबरी, राज तरंगडी या फिर बिकर्मा, कजेव, चरित कौन सा राइड हो जाएगा? बटाबट आंसर दीजिएगा कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने बाला है तो कलहड ने कौन से लिखी थी? राज तरंगडी लिखी थी, कौन सी? राज तरंगडी आगे बढ़ते ही आप आ रहे असमक नामक महाजनपद की राजधानी का मूल नाम था ये आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है पौधन्य, राजपुर, या फिर हो जाएगा कामपिल, या फिर गिरीब्रज तो राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? असमक की जो राजधानी मूल नाम था पौधन्य, क्या था? पौधन्य, आगे बढ़ते हैं, नेक्स कुशन के ओ, नेक्स कुशन के रहा है पाटली पुत्र का संस्थापक था पाटली पुत्र का संस्थापक कौन था? आजात सत्त्रू, सिसुनांग, काला सोक, या फिर उदैन तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? पाटली पुत्र जो था, उसका संस्थापक कौन था? बह हो जाता है, उदाइन, राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नमबर दा आगे बढ़ते हैं, नेक्स कुशन के रहा है इसा पूर्वी की छटी सतावदी में निमनिकित में से किस राज में राज तंत्रिये सासन नहीं था? इसा पूर्वी की छटी सतावदी में निमनिकित में से किस राज में राज तंत्रिये सासन नहीं था? तो वो हो जाता है किसमें बज्जी में राइट अंसर हो जाएगा option number 2 आगे बढ़ते हैं कहरा है बिंबी सार किस बंसका था बिंबी सार किस बंसका था नंद बंसका, हर एक बंसका, सिसुनांग बंसका या फिर साके बंसका तो बिंदू सार किसका था यह आपको यहाँ पर बताना है ठीक है हर एक बास बंबू होता है इसका था यह हो जाएगा हर एक बंसका, right answer option number 2 हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं next equation क्यों, next equation को देखना है next equation का अंसर मारक क्या रहने वाला है कह रहा है आपर 16 महा जन्पदों की 16 महा जन्पदों की सूची किस ग्रंथ में उपलब्द है 16 महा जन्पदों की सूची किस ग्रंथ में उपलब्द है यह आपको अताना है संपुट निकाई, महा भारत, अगुंतर निकाई या फिर छंदोद्य उपनिसद कौन सा यहाँ पर right रहने बाला है 16 महा जन्पदों की सूची किस ग्रंथ में उपलब्द है तो बहपना हो जाता है अगुंतर निकाई में किस में अगुंतर निकाई में right answer option number सा रहने बाला, आगे बते हैं जैन धर्म में आदीनात किसे कहा गया है जैन धर्म जो है रिशी भदेव को कहा जाता है जैन धर्म में आदीनात बहुत ही important question अगे बढ़ते हैं यहाँ पर कहा रहा है भद्र बाहु की किर्ती का नाम है भद्र बाहु जो है उसकी किर्ती का नाम क्या था यह आपको बताना है परिशिष्ट परवत परवन पथा कल्प सूत्र आधी पुराण भगवती सूत्र कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने बाला है भद्र बाहु की कर्ती का नाम आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा तो बहे क्या हो जाएगा कल्प सूत्र हो जाएगा right answer option number 2 यहाँ पर रहने वाला है आगे देखते हैं next equation के रहा है यहाँ पर निम्निकित में से कौन जैन धर्म का संदच्छक नहीं था जैन धर्म का कौन संदच्छक नहीं था यहाँ आपको बताना है कनिस्क जो था वो जैन धर्म का नहीं था right answer option number 2 आगे बढ़ते हैं महाबीर स्वामी ने किस ब्रक्ष के नीचे निर्बार प्राप्त किया था इसके साल ब्रक्ष पीपल ब्रक्ष नीम ब्रक्ष या पर बट ब्रक्ष कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है तो महाबीर जो स्वामी थे उन्होंने किस ब्रक्ष के नीचे निर्बार प्राप्त किया था साल विरक्ष के नीचे निर्माळ पराप्ते किया था आगे देखते हैं जैन धर्मिके कितने तीर्त कर रहे हैं ये भी आपको याद होना चाहिए 24 रहे हैं 24 परे कौन से हैं महाबीर स्वामी तेस परे कौन से हैं पासर बनात दोनों इंपोर्टेंट है याद करें आगे बढ़ते हैं यहां कहा रहा है 56 महात्मा बुद्ध का मूल नाम क्या था ये आपको बता रहा है गौतम देवब्रत सिध्धार्थ या फिर हो जाता है प्रसीन की पिर कौन सा यापर बिल्कुल राइट रहने वाला है महात्मा बुद्ध का मूल नाम क्या था सिध्धार्थ था राइट आंसर उप्शन नंबर सा आगे बढ़ते हैं महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था ये आपको बताना है 563, 578, 567 और 484 कौन सा बिल्कुल राइट होगा महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था कब हुआ था 563 इसापूर में हुआ था आप्शन नंबर आ बिल्कुल राइट होगा महाबीर का जन्म कब हुआ था महाबीर का जन्म हुआ था बह कब हुआ था ये आपको बताना है 527, 563, 566, 599 यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है महाबीर का जन्म कब हुआ था तो बह हुआ था 599 राइट आंसर आप्शन नंबर दा यहाँ पर रहने वाला है आगे बढ़ते हैं नेक्स एक क्विशन कह रहा है महाबीर स्वामी ने किस्तिथी को निर्माड प्राप्त किया था महाबीर स्वामी ने किस्तिथी को निर्माड प्राप्त किया था ये आपको बताना है 599, 562, 387 रथा हो जागा 527 कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है तो महाबीर ने किस्तिति को निर्वाब प्राप्ति किया था ये किया था पांसो सक्ता इसमें राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर दा आगे बढ़ते हैं महात्मा बुद्ध की मित्यू कब हुई थी 605 में, 486 में, 480 में, 470 में कौन सा बिल्कुल राइट आंसर पर रहने बढ़ा है महात्मा बुद्ध की मित्यू कब हुई थी ये आपको यहाँ पर बताना था तो बो हो जाएगा अपना 486 इसापूर में महात्मा बुद्ध की मित्यू हुई थी आगे बढ़ते हैं महात्मा बोध्य की मित्यू कहां हुई थी ये भी आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा तो बताना है सारनाथ, लुम्बनी, बोध गया या फिर कुसी नगर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है महात्मा बोधिकी मत्यव कहा हुई थी भाई कुसी नगर में हुई थी ठीक है और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कुछन के रहा है तुमारा जातक कथाएं किस धर्म से संबंदित हैं तो जातक कथाएं हैं किस धर्म से समद्ध है जैन धर्म बोध धर्म सैब धर्म कौन सा यहां पर बिल्कुल रहने वाला है तो जातक कथाएं जो हैं वो किसे हैं बोध धर्म से समद्ध हैं राइट आंसर ऑप्शन नमबर आगे बढ़ते हैं नेक्स कुछिन कह रहा है बुद्ध चरित का लेखक है बुद्ध चरित जो है उसके लेखक कौन है यहां को बताना है भव भूती अस्व घोष या फिर नागारजुन भद्र बाहु कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है तो बुद्ध चरित के जो रचना की थी जो लेखक हैं वो कौन है पुजाते हैं अस्व हो जाएगा option number 2 आगे बढ़ते हैं यहां पर महात्मा बुद्ध ने अपना प्रिथम उपदेश किस इस्थान पर दिया था यह आपको बताना है पहला बोध गया कोशिम कौसामभी सारनात राजग्रह कौन सा विल्कुल राइट आंस हो जाएगा तो पहला उपदेश दिया हेरो टोट्स, स्काइलेक्स, मिलेट्स कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है तो कौन जाएंगे हेरो टोडस ठीक है राइट आंसर अप्शन नमबर 2 आगे बढ़ते हैं इंडिका नामक पुस्तक किस ने लिखी थी यह आपको बताना है क्लिनी, स्ट्रेवो, एरियन, टालमी, यहां पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है इंडिका नामक पुस्तक किस ने लिखी थी बहे लिखी थी एरियन ने, राइट आंसर अप्शन नमबर 3 हो जाएगा आगे बढ़ते हैं यहां पर चंद गप्त मौरे गद्धी पर कब बैठा यह आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा 321 में, 322 में, 330 में, 320 में, यहां पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है यह हो जाएगा 322 में, राइट आंसर अप्शन नमबर 2 रहने वाला है आगे बढ़ते हैं असोक ने कलिंग बिजय कब की थी यह आपको 73 यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है तो राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर दा 200 73 में असोक ने कलिंग पर विजय प्राप्ति की थी आगे बढ़ते हैं चंद गुप्त मौर के पुत्र बिंदुसार का राज यवेसे कब हुआ अब इसका बेटा पूंच ले तो इसका बेटा कौन था असोक था ठीक है अब यहाँ पर के रहा है चंद गुप्त मौर के पुत्र जो थे बिंदुसार बिंदुसार का राज यवेसे कब हुआ था यह आपको बताना है तो यहाँ पर क्या राज रहने वाला है आगे बढ़ते हैं चंद गुप्त मौर का अंतिम सासन बर्ष जो था वो क्या था आपको बताना है यहाँ पर कौन सा विलकुर राइट रहने वाला है अंतिम सासन बर्ष जंद गुप्त मौर का तो क्या हुदाएगा इसका राइट आंसर आपको यहाँ पर बताना है तो राइट आंसर पर क्या हुदाएगा 243 नमबर 2 यहाँ पर हो जाता है ठीक है आगे बढ़ते हैं क्योशन कहा रहा है असो गद्धी पर कब बैठा बिन दुसार का बेटा था ठीक है असो गद्धी पर कब बैठा था यह आख को बताना है 273 में, 279 में, 267 में, 261 में तो right answer हमारा क्या नहनेवारा है बिल्कुल आप निकाल सकते हो बिल्कुल आप निकाल सकते हो 267 में बैठाता आगे बढ़ते हैं अशोकी मेट्यू कभ हुई थी यह आपको बताना है अशोकी मेट्यू कभ हुई थी इसका राइट आंसर मारा क्या रहने वाला है इसका असो गदिवे कब बैठा 266 में इसकी मत्यू कब हुई यह आपको बताना है इसमें 232 दे रखा है 232 इसापूर विसकी मत्यू हुई थी ठीक है आगे बढ़ते हैं भी यहाँ पर कह रहा है मौरे बंस का प्रिथम समराट था मौरे बंस का प्रिथम समराट कौन था यह आपको यहाँ पर बताना है तो सबी को पता है चंदर गुप्त मौरे था राइट आंसर ऑप्शन नमबर आगे बढ़ते हैं चंद गुप्त ने किस राजा को परास्त कर मौर बंस की स्थापना की थी, यह यहाँ पर आपको बताना है, ठीक है, तहां पर रखा है सुसुनांग, उदायन, महापगनन्द या फिर घनानन, तो किसको घनानन को हराकर उसने चंद गुप्त मौर ने मौर बंस की स्थापना की थी ठी के नंदबंस को खतम करके आगे बढ़ते हैं चंद्र गुप्त मौरिका प्रिधान मंत्री कौन था यह आपको यहाँ पर बताना है राच्छा चालक के उपगुप्त या फिर भद्र बाहू तो यह हो जाता है चालक राइट आंसल ऑप्शन नमबर बाप आगे बढ़त कौन सा है यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसल अपना रहने वाला है ठीक है क्या हो जाएका 305 में सेल्यूकस ने भारत पर आकरमर किया था राइट आंसल ऑप्शन नमबर आ आगे बढ़ते हैं इंडिका पुस्ता के किसने लिखी थी यहां को बताना है मैगस्तिन ने कौट आगे बढ़ते हैं भाग और बली क्या है भाग और बली क्या है यह आपको बताना है सासकी विभाग राजस्विके साधन धार्मिक अनुष्ठान सैनिक विभाग तो यहाँ पर भाग और बली क्या है यह आपको बताना है यह क्या है राजस्विके साधन है राइट आंसल ऑ दसरत असुक यह पर चंधर्गप्त पिर्थम यहाँ पर कौन सब बिलकुल राइट होजाईगा चंध्रगप्त मौर भी ऐसंड़र को ह। यह भी जैन धर्मका था कौन राइट मोन तो सघ्जाति हैं नंस अ आजूक या फिर कुमार तो यहां पर कौंशा विलकुल राइट रहने पाला है या आपको बताना है तो उसोग ने किस नए पद का सजन गिया था धर्म महा मात्र का या था कि सका धर्म महा मात्र का या ता य संवी किया ढाइड je रखा है सुसीम बिन्दूसार कुडाल या सोक कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है यह आपको बता है तो चंदगुप्ते के वार मगद राज सिंगासन पर किसने आसिन किया था बिन्दूसार ने किया था राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन अमबर आगे बताएं यहां पर है तो यहां पर राइट आंसर रहने वाला है तो चोपन बास घत्ता जो है वो किसने लिखी है वो लिखा है अपना भास ने राइट आंसर होजाएगा ऑप्शन नमबर आ आगे बढ़ते हैं मौरिकाल में सर्भस्रेष्ट स्तंभ है यह आपको बता आपो बताना है ने तो कोरे बलाई को सisha कोड़े जाता है तो मौरो काल में सर्बासि नीट है सारज में में राष्टे लिपी थी कैसी थी आपको बताना है खरोश्टी लिपी ब्रहाई लिपी थी अली थी या कर तेक ती कि मारेकाल में कैसी लिपी थी यह आपको बताना है तो बहुं जाती है कैसी ब्रहा लिपी थी मौरेक काल के राश्च लिपी कैसी थी ब्रहा लिपी थी राइट ऑप्शन अपर बाव हो जाएगा next question कि और बढ़ते हैं next question कह रहा है मगद राज का पहला ग्यात राज बंस था आपको बताना है कौन था ब्रहदरत बंस था हरेक बंस था पुलिक बंस था या फिर सिसुनाग बंस था तो मगद राज का पहला ग्यात राज बंस कौन था आपको बताना है कौन सा बिलकुल राइट होगा तो बैह हो जाता है ब्रहदरत बंस राइट आंसर उप्शन नमबर आ आगे बढ़ते हैं मगद की प्राचीन राजधानी थी मगद की प्राचीन राजधानी क्या थी आपको बताना है गिरी ब्रज राजगरे बैसाली पाटली पुत्र तो कौन सा यहाँ पर बिलकुर राइट रहने बाला है मगद की प्राचीन राजधानी क्या थी बैह आपको यहाँ पर बताना है मगद की प्राचीन राजधानी क्या थी गिरी ब्रज थी राइट आंसर उदाय का आप्शन नमबर आ आगे बढ़ते हैं पाटली पुत्र नगर किसने बसाया था यह आपको बताना है जो पाटली पुत्र नगर था भे किसने बसाया था बिंबी सार ने बिंदू सार ने उदाइन ने या फिर ससुनाग ने पाटली पुत्र नगर किसने बसाया था यह आपको यहाँ पर बताना है तो राइट आंस अपना कौन हो जाएगा उदाइन हो जाएगा पाटली पुतर नगर जो बसाया था वो किसने बसाया था उदाइन ने बसाया था आगे बरते हैं नेक्स कुछिंग करें नंद बंस का अंतिम सासा कौन था नंद बंस जो है उसका अंतिम सासा कौन था यह आपक क्या हो जाएगा option number A हो जाएगा sorry यह प्रिथम सासक था मैं भी कर रहा हूँ अंतिम की बात हो रही थी यहाँ प्रिथम सासक कौन था महापगनन्द था और अंतिम सासक कौन हो जाता है धनानन्द हो जाता है अंतिम सासक कौन था धनानन्द हो जाएगा यह राट आंसा कौन सा नहीं वाला है option number 2 हो जाएगा अपना ठीक है यह नहीं होगा यह पहले पिर्थम सासकता कौन था पिर्थम सासक आपका हो जाता है महापगरंद मगा अंतिन कौन हो जाएगा धनानंद आगे बढ़ते हैं चंद्र गुप्ति की मित्यू कब हुई थी आपको बताना है 411 में 412 में 413 में 414 में चंद्र गुप्ति की मित्यू कब हुई थी इसका आंसर बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा तो राइट आंसर हो जाएगा option number 2 412 में चंद गुप्ति मौरिकी मित्ति हुई थी ठीक है आगे बढ़ते हैं यहाँ पर next question कांसर नेक्स वर्षन कांसर क्या होगा यहाँ पर कह रहा है म्रच्छी कटिक की रचनाकार कौन है यहाँ पर बताना है चुद्रक हैं विसाक दत्ते हैं काली डास या पर वगो है कॉन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रांसर रहने वाला है। attitude कर? आगे बढ़ते हैं next question महारायली अभी लेक है वह कहाँ पर है यह आपको बताना है इलाबात दिल्ली कोसामबी抌दा है पर हमें कहां पर है महारौली अभी लेक तो महारौली जो अभी लेक है वो कहां पर जाएंगे दिल्ली में है राइट आंस हो जाएगा option number 2 आगे बढ़ते हैं next equation क्यों next equation यहां पर कह रहा है 93 किस गुप्त समराट ने सर प्रतम चांदी की मुद्राय चलाए थी तो कौन हो जाता है चंद्रगुप्त पिर्थम या समुद्रगुप्त पिर्थम चंद्रगुप्त या फिर समुद्रगुप्त राइट आंसर मारा कौन सा रहने बाला है यह आपको बताना है तो चांदी की जो मुद्राय चलाए थी वो के चंद कालिदास किसके समकालीन थे तो वो हो जाते हैं चंद्र गुप्त बिकर्मा दत्त के सासंकाल हो जाते हैं राइट आंसर ऑप्शन नमबर बार नेक्स बरते हैं फाहन किसके सासंकाल में भारत आया था पहान जो था वो किसके सासंकाल में भारत आया था यहां को पताना है कनिस के चंद को दूतिय के यह सो बर्मन के हर्स बर्दन के एंसों किसके सातनकाल में आया था हर्स बर्दन के मगर जो फहान है वो किसके सातनकाल में आया था चंद और भी question मिलेंगे BSC third, sorry, BA history के third decade, ठीक है, यही नहीं बहुत सारे book के दे रखें आपके इसके नीचे, ठीक है, बहाँ पे आप download कर सकते हैं और कुछ हमारे important question है यह पेडिया आपके बहुत ही भाहत बूर है मैं आपको एक ही book करवाँगा, बाकि आपको खुद टेलीग्राम पर जाके PDF notes डानलोड करके, ठीक MCQ question डानलोड करके बहाँ सही आपको पढ़ना पढ़ेंगे तो unit second की और बढ़ते हैं first question है, सिच्छा का सरबदे की विकास किस मुगल बादिसाह के काल में हुआ था सिच्छा का सरबदे की विकास हुआ था वो किस मुगल बादिसाह के सासन काल में हुआ था हुमायू जहां की रकबर या सहा जहां कौन सा यहां पर बिलकुल right answer अपना रहने वाला है ये आपको बताना है कौन हो जाएंगे भई, हुमायू हो जाएंगे कौन जाएंगे सिच्छा का सरब विकास किस मुगल बादिसा के खत्म हुआ था तो हुमायू के काल में हुआ था बहुत ही इंपोटेंट है ना आगे बढ़ते हैं कहा रहा है हुमायू नामा किसकी रचना है आपको बताना है रहीम जो थे वो किसके दरबार में कभी थे या आपको बताना है अकबर, औरंग, जेब, दारा, सिकोह, या फिर बाबर कौन सा विल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है तो रहीम जो थे वो अकबर के दरबार में थे सबी को पता है आगे देखते हैं बिहारी किस काल के कभी थे या आपको बताना है आदी काल, भक्ती काल, रीती काल या फिर अधुनिक काल तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है बिहारी जो थे वो किसके काल के थे भाई रीती काल के थे आगे बढ़ते हैं कहे रहा है मुगल काल का पहला मदर्सा किस नगर में बना था जो मुगल काल था उसका पहला मदर्सा जो बना था वो किस नगर में बना था ये बनाना बताना है आगरा लाहूर दिल्ली या फिर जौनपूर तो मुगलकाल का पहला मदर्सा जो बना था वो कहा बना था दिल्ली में बना था राइट आंसर उप्शन नमबर सा रहने वाला है आगे देखते हैं मुगलकाल में राज की भासा क्या थी उर्दू, हिंदी, फार्सी या फिर सभी तो बहपनी कौन हो जाएगी यह हो जाएगी फार्सी राइट आंसर उप्शन नमबर सा आगे देखते हैं रोसन आरा सहा जहां की कौन थी रोसन आरा जो है वो सहा जहां की कौन थी यह आपको बताना है पुत्री, पतनी, बहन या फिर बुआ तो जो रोशन आ रहा थी वो सहजा की कौन थी भाई पुत्री थी राइट आंसर हो जाएगा option number 8 ठीक है आगे बढ़ते हैं next question के रहा है रोशन आ रहा किस भाई को अधिक चाहती थी दारा से को हो मुराद, पूजा या फिर औरंग जेब तो जो रोशन आ रहा जो थी वो सबसे ज़्यादा किस भाई को चाहती थी औरंग जेब को चाहती थी राइट आंसर हो जाएगा option number 9 आगे बढ़ते हैं next question के रहा है नियायले में किसका निर्ड़े अंतिम होता था नियायले में किसका निर्ड़े अंतिम होता था सुल्टान का रहेगा right answer option number 8 आगे बढ़ते हैं महीम बेगम किसकी पतनी थी जो महीम बेगम थी वो किसकी पतनी थी यह आपको बताना है बाबर की अकबर की हुमायूखी सहाजहां की महीम बेगम इनका नाम याद अखना महीम महीद बेगम किन की पत्मी थी? बाबर की पत्मी थी भई राइट अंसर उप्षन नंमर आ हो जाएगा बाबर ठीक है? आगे बढ़ते हैं राजा को कानुनी शलाह देते थे? कौन देते थे? उले मा या फिर मंत्री सिना पति या फिर सिपाही कौन देते थे राजा को कानुनी शलाह देते थे कौन देते थे यह आपको बताना है ठीक है राजा को कानुनी शलाह कौन देते थे फटाबरिस कांसर देना है कौन देते थे बई उलेमा देते थे कौन उलेमा राजा को कानुनी शलाह देते थे उलेमा आगे बढ़ते हैं नेक्स वे मध्ध युग में दास प्रिथा कहां अधिक प्रिचलित थी मध्ध युग में दास प्रिथा जो थी वो सबसे अधा कहां प्रिचलित थी यह आपको बताना है भारत में अफरीका में अमेरिका में इंगलेंड में इसका राइट आंसर हमारा कौन सा रहने बला है यह आपको बताना है जो दास प्रिथा थी वो भारत में प्रिचलिती राइट आंसर आप्शन नमर आ हो जाएगा तो फेंट्स यहाँ पर हमारी यूनिट फर्स्ट कतम होती है यूनिट सेकेंड कतम होती है यह हमने किसमें देख ली पार्ट फर्स्ट में देख ली ठीक है और हमें यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकेंड इसमें कवर कर दी है जिसमें हमने कम से कम देखे है तो एक बन का नीचे link दे रखा है टेली ग्रॉम पर link मिलेंगे सबी के वहां से जो आपको पसंद है वहां पर डान्लोड कर सकते हैं और आपके एकजाम के लिए बहुत ही important है एंड़र परसंट म्स की कुश्व कोईशन यहीं से आपके एकजाम ने वाले पिछली बार भी यहां से और जो नए हमने जोड़े हैं बहां से क्योशनों को आना आये थे और अब भी बहां से देखने को 100% मिलने वाले हैं तो लाइक करना, शेर करना, चैनल को सस्काइब करना सेकेंड बार आपको जल्दी मिलेगा तो फिर जैहिंद जैभा